सब्सक्राइब करते हैं एक तो जब आप अडिट का स्टार्ट कर रहे हो प्लान कर रहे हो परफॉर्म कर रहे हो तो ऐसे एक बार मिस्स्टेटमेंट मिल जाते हैं उसके बाद उसे कैसे करना होता है तो यहां पर खाली इसा टाइटल लिखोगे तो गलाच कर रहा हो कि बहुत जो थोड़े बहुत उन्होंने ठीयरी लिखा नहों खतम कर रहा हूं उसके बाद पूरा practical case study setup currently all right everyone look at page number 67 this essay deals with auditors responsibility to apply the concept of materiality in planning and performing an audit of financial statements as a 450 explains you how to apply materiality for evaluating the misstatements all right materiality in the context of audit अबना वो लोगे मैंना आपको ऐसे basics में सबको पता है materiality is a relative town all right it will depend upon various factors उसका कोई single standard definition नहीं हो सकता लेकिन सबको इतना होता है कि जो भी users of financial statements के लिए important होगा वो material है all right so look at this 2.1 financial reporting frameworks often discuss the concept of materiality बना कोई भी एस इंडेस कोई भी framework लेलो सब लोग materiality का बात तो करते ही है बोलते भले सब जगा अलग अलग लिखा होता है all the financial reporting frameworks में discuss materiality in different terms normally दुनिया में कहीं पर भी जाओ they generally explain that first misstatements including omissions are considered to be material if they individually or in aggregate a line could reasonably expected to influence the economic decisions of the users anything that can influence the decision economic decision of the users is going to be material then materiality is a relative term judgments about mortality are made in the light of surrounding circumstances it will depend upon facts and circumstances sometimes the size of the amount is important sometimes the nature of a statement is important then जभी भी हम लोग ये financial statements करते हैं सारे users के लिए जो commonly important है वो देखते हैं common financial information needs of the users कि अब बैए SPFS को अड़िट करेंगे special purpose financial statements का तो specific चीजों को देखेंगे एक-एक user का देखेंगे वरना तो GPFS में तो हम लोग सब की common needs देखते हैं तो यह तो कुछ भी नहीं था यह तो ऐसे बेसिक से रिपीट हुआ और बोल रहे हैं अगर आप जो financial statements को अड़िट कर रहे हो अगर उसमें materiality का discussion नहीं लिखा है कुछ भी बोलते हैं फिर भी यह जो ABC हमने पढ़ा उसको आप कंसिडर करो सब जगा मट्रेटी का तो लिखाया होते हैं इस अप्लिकेबल फाइनेशा रिपोट इस्केशन आप में पढ़ा प्लीस कंसिडर यह तो पॉइंट थी कैन यूजर सब्सक्राइब कि वह क्या देखना चाहते वह मट्रियल है तो इन डाट केस मैं जब यूजर से देखना शुरू सोचना शुरू करता हूं तो सबसे पहले डाउट आता है कि कि कितने लोगों ने कंपनी में इंवेस्ट किया रहेगा लेकिन शाहिद कंपनी के बिज कि बिजनेस क्या है कंपनी का अकाउंट कैसे बनते हैं बैलेंशीट इस नॉट जिस नॉट जैनिदर शेट वह अनको पी एनल क्या होता है डोंट यू थिंक कि मैं इतना तो अज्यूम कर सकता हूं that they have knowledge of business and they have some working knowledge of accounts all right look at this इतना तुम्हें अज्यूम कर सकता हूं क्या क्या अज्यूम कर सकते नो उसका लिस्ट आ रहे एक मिडिया अजूम्शन से कर नहीं लिए तो क्या होगा तो हमारा ओडिट रिपोट है चार्शीट जैसा दिखेगा हजार पेच का इधर अपने को हर एक चीज लिखना पड़ेगा तो यह अजूम्शन सापको काम आते हैं औरिट के टाइम पे देखो मैं उपर का उनका हैडिंग पड़ता हूं और जब मैं यूजर्स के एंगल से सोच रहा हूं तो तो भाई मेरे को डरावने डरावने खायल आते हैं इसलिए उन्होंने बुला डोंट वरी इ यूम वर्ड यूस करेंगे और मट्रियालिटी का क्वेश्चन रहेगा तो समझ जाना कि यहां पर यह मॉमिट करता है कि मैं कौन से कौन से असंप्शन ले सकता हूं कि यूजर्स देयाव नॉलेज ऑफ बिजनेस एंड एकोनॉमिक एक्टिविटीस एटलिस अगर आपने इन्वेस्ट किया तो पतातों का क्या है और आपको बैसिक अकाउंट तो एलिएस पता है कि बैलेंशीट होता है पी एनल होता है वगर ऐसे और आप वह अकॉंट को पढ़ोगे इसलिए हम लोग एक एक चीज़ बोल्ड में करके नहीं देते वाई तू पढ़ लिखके देत विलिगनेस्टु स्टडी देंफॉरमेशन विद रीजनेबल केर डिलिजिंस ओल राइड विजनेस का नॉलेज है उनके पास एड अकाउंट्स का नॉलेज है अगर मेरे को कोई शेर ओल्डर ने एगम में पूछ लिया कि वह अंबनी ने कितने समोसे खाए उसका कहां पर अक पर उसको में इतना तो अज्यूम करो ना कि उनको पता है कि फाइनेश स्टेटमेंट्स करें प्रिपे और प्रेड प्रेजंटेटे डैन अडिटे लेवलस आप और हम जब और यह सब में क्या इसका होता है तो अगर कुछ मिसलेनिस दिखा है मिसलेनिस के अंदर भी अदर लिखा है तो मेरे को मिसलेंस के अंदर के अधर का आडिट के बारें पूछे का तो मैं उसको जबर्दस मारेगा और एक मीट समोसे के basis पर बिजिशन लेगा कि कितना इनिवेस्ट करना है कि टर्न ओवर और प्रॉफिट के बिचिए ओविएस्ली तो दो अग्जांपल से एक तो आइविल अंडर्स्टेंट आइविल अज्यूम दे अंडर्स्टेंट अप्रिपाइड प्रेजनेट अर्डिटेट दे लेवल्स अ मट्रियालिटी एंड लास्ट देको लास्ट दे में एक रीजनेंबल एकनोमिक डिसिजिए यानि समोसे के बेसिश पर देविल नॉट डिसाइड जो नॉर्मली एक रैशनल इन्वेश्टर सोचता है उसकी तरह में सोचूंगा ऑन दे बेसिस आपको ऐसा सवल पूछ लिया तो ऑडिटर लास्ट यर प्रोविजन फॉड़फूल डेट्स था दस लाख रुपे यह साल एक्च्वल बैट डे तो बजेट सेट करके निकलता है कि आज 50 रुपर में घर पहुंच उंगा उसका 50 का 500 बजाता है पता नहीं चलता तो एस्टिमेट्स में तो अनसर्टेंटी होती है अभी कि आप यह एक्सिपेक्ट करते हो कि हम लोग रिपोर्ट में बार बार लिखें कि यह एस्टिमेंट एक मिनिट कितने अजम्शन एक तो बिजनेस का अजम्शन की उनको पता है बिजनेस क्या है दूसरा अकाउंट के नौलेज का देन मट्रियालिटी का लूसरा आगाउंट के नौले अनौले। अनौले अद्स्क अव्राश्ब ट्रीम गिंधस्ट ट्रीमिंटे इस्टराश्टर् समीट्ट श्ली मेघ नं हॉर्म्शन ए इस्टिस्व श्लियं सुर्छ व श्यूहर व थाक्ष्ट, विनौन्resse लिए अनौन् रेंट बिसनेस अकांट्स मुट्रियलेटी एस्टीमेशनल दिसिजिए स्टी मेश्टी मेश्टनल दिसिशिए इतनी चीज़ों के च्या ले सकता हो अदूम्शन की यूज़र्स को इतना है एट लिस्ट पता है और वन अफ यूजर्थ क्वेश्ट उसे इंटर सीए बट इस सब्सक्राइब और यह समझने के लिए न थोड़ा मेरे को आपको मतलब इसका एक एक टेक्निकल वाट समझने के लिए मेरे को सेट करवाना पड़ेगा सब्सक्राइब प्लानिंग परफॉर्मिंग और अडिट ऑफ फाइनाशल स्टेप्मेंट्स यह आपको प्रेक्टिकल ही के स्टेडी में कही ना कहीं टच करके पूछेंगे वह ओके लेट उससे थाइए अबीसी फिर्म फटार्टेट अकांटेंट् अवर्ण ओडिटर अफ एक्स लिमिटेड फाइनशल एट 22 23 ओनवर्ड़्स अबीसी फार्टेट अपॉंटेट फटाफट का बईए अज एजन ओडिटर आफ एक्स लिमिटेड फाइनशले 22 23 ओनवर्ड़िस अप्वेंट्मेंट कब होगा आपका कौन से मंत में 23 अपोइंटेट गोगा उसके बाद उसका और जो एजी एम होता है तो 21-22 एजी हम होगा उसमें एसे आपका 22 23 का अपोइंट्मिंट होगा तरीछ तरीछ टेस से यह बिन अपॉइंटेड इन दे मन्त ओफ कि यह से जुलाई 22 you have been appointed in the month of July 22 अब थोड़ा मैं एक्स लिमेटेट के बारे में बता देता हूं some important details about x limited some important details about x limited so let us say x limited का turnover is rupees 800 crore's comma 900 crore's comma 1200 crore's in the last three years so this is the latest turnover year 21 22 turnover हो रहा है यह 2021 का यह 1920 का अल्राइट नाव इसा मैनुफाक्ट्रिंग कंपनी मैनुफाक्ट्रिंग ओफ कंजुमर यूटिलिटी प्रोड़क्स जो भी आपके डेली यूटिलिटी प्रोड़क्स होते हैं जैसे बैक से लेकर स्टाइन तक सब ले लो आपके सो कंजुमर उटिलिटी प्रोड़क्स उसकी मैनुफाक्ट्रिंग कंपनी है यह ओल्राइट इस बिन एक्जिस्टेंस और सिंस 1985 इग्जिस्टेंस इस 1985 ऑल रैंड बट यह लिस्टेटी नहीं यह अनलिस्टेटी है ओल्रेट इस और अनलिस्टेटी अनलिस्टेटी एंटिटी चलो बहुत बता दिया आपको एक्सलिमेटेट के बारे में अब टेल मी सम्थिंग जो आपको इसका वॉल्यूम दिख रहा है आपको क्या लग रहा है कि 2223 पूरा खतम होगा उसके बाद आप अब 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 इसे कर देना चाहिए अब इसे थोड़ा-थोड़ा कर देना चाहि 6 वीजीड फूड़ ये वीजीड में टूली तुम एजिए पिर आपको गड़े नवीजीड तूम पूली टूलीड ये वीजीड वीजीड जूदोर अब टीयस सब्टेंबम्भ खवड तूलीड कि सब्सुडे आपको औरे अब इसे सब्सूलीड ये लिघ्टाव्वाद तो 30 सब्टेंबर 2022 का एंड से यानि की फर्स्ट हाफ यर तो बोल रहें कि भाई और स्टार्ट कर देना चाहिए तो ऑक्तोबर 22 में विजिट करके ऑडिट करेंगे कि अगर आपकी टीम आप चाहते हो कि आपकी टीम ऑक्तोबर 22 में जाके एक्जीकूट करें आडिट को आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि यह यह पूरी एंटिटी के अगर यह आपको डिसाइड करना अभी प्रवचन बहुत हो गया अभी तो आप कैसे अप्रोच करोगे अभी हाव विलुटेज़गा गी वीपिडियो टीम कि जाया लए जाएटरी अउसके नीचे वाला जो भी अमांट साइगा ताज आपवाउ दिस तो नापक्रोच्टरेट लेविडिल सेट करना पड़ेगा चैनीवाट रूड आपैक्ट अपंद कर आपड़ेगा अगर आपवा और फिर सेडी होता है यह जो आपने जो बुला ना उसमें 50 परसेंट करेक्ट है 50 परसेंट थोड़ा अलगे मैं परफॉरंस मेटियर्टी लेवल तक आउंगा और तब आज आपको एक्चुल पता चलेगा वाई परफॉरंस मेटियर्टी इस कर सकता हूं प्रीवियर्ट के फाइनशन स्टेपमेंट को बेस बना ले तो और यह वह इंपोर्टन इन दा प्रीवेस या असे व इंडर्सटाइंड क shark video is to support for the previous year पर के लिए इंपोर्टन हो सकता है रहिक्र मैं मैं ऐसे स्टार्ट कर सकता हूं सो ओविएसली आई नीड तो सेट सम कांड आप मट्रेटी लेवल और राइट सो एवरीवन राइट डाउं ओडिटर नीज तो डिटर्माइट मट्रेटी लेवल पूछना कुछ मुझे कमुनिकेट करना पड़ेगा तीम को कि पूरे ओवराल फाइनाइश स्टेटमेंट में कौन्सी कौन सी चीज़ों पर फोकस करना है एक्जामपल एक एक्जामपल वान पर्संटेज ऑफ द प्रिवेस टान ओवर ता उसका वन परसंटेज सी जितनी भी लैन आंटम सो गी विच एज्वन लाइन है तो प्लट्स नीफ तेटमें जो आडिक लैना इन टो व्या है तो तो फूर प्रसंटेज अविस चैटरबर तो आई विल कंसिडर दाट दोस आइटम से मटीरल अब प्रिवेस यह टॉन ओवर क्या था त्वेल अंड्रेट करोज यह लेटेस्ट था था वह थोड़ा तो फिगर से याद रखो त्वेल अंड्रेट करोज अल्राइट अब उसका वन परसेंट सो दाट इस ट्वेल करोज उसको मैं उसके पर फोकस करेगा फिर वह आइटम के अंदर कितना वेरिफाई करना है उसके लिए आप सैंपल निकालते हैं तो फर्स्ट इस ओल्वेस टुटर्माइन अंड डिसाइड और एरियास ऑफ फोकस तो क्या किया क्या मैंने थेयरिटिकल टम्स में बोलो तो मैंने किया किया मैंने क्यों ऐसा लिया previous year turnover का बन पर्सेंटेज क्यों लिया यह निया प्रीवेस यह टॉन और के पर्सेंटेश क्यों लिए प्रीवेस यह का कुछ और भी ले सकता था में टॉन ऑवर क्यों लिए एक मिद्ध यह मैंनुफेक्ट्रिंग एंटिटी एक कमर्शियल एंटिटी के फाइनेश में यूजर का फोकस कांपे होता है या तो टॉन राएगा तो जब तक वन पर्सेंटेश ऑफ टरन ओवर तक अगर पाइनेशन स्टेटमेंस रहेंगे तो उनको जाधा तैंशन नियों लेकिन अगर वन परसेंटेज़ ओफ टरन ओवर के ओपर भी मिस्स्टेप्शंट्मेंट से था तो आव्यसली इट विल इंपक्ट ग्र economic decisions तो मैंने यह margin of error रखके मैंने सोचा है और उसके ओपर मैंने क्या लगाया पर्सेंटेज अच्छा मैं आपको कितना भी पढ़ाऊंगा तो ऐसे दो तीम बच्चे हो सकते जो अपनी औरिट फर्म में कुछ अलग कर रहे है विकॉस मट्याइटी को लेके 95 पेज का गाइदेंस नोट और फिर भी एक कोई भी क्लियर रूल नहीं है मैं नॉर्मली जो इंडस्ट्री प् इस चारूल देर और यह लेफ्ट अधेखो और सोगया रहेगा आज पहला तब यह तरीका वर रूब वह उसका अल्रैट इस यह मैंने बेंचमार्क सेट किया और यह क्या अपलाए कि उसके अपर पर संटेज अब मेरी टीम को आईडिया आने लगा कि कौन सी कौन से एरिया करना है अज है और यह फिर अच्पैन्स के ओपर सब देखा जाता है और अपर अट इस अत्र नियंट और ऊपर होता है कितना एक्पैस कि तर गया है all right और वात इवाट इफ आइंटिंग एंटिटी यह जो पूरा डैट फाइनट है कोई शेरोल्डर ही नहीं उसमें 100 परसंट डेट फाइनेंस आपको क्या लगता है अगर मैं किसी को लोन देता हूं तो मेरा फोकस कहां पर होता है उनके उनके उनका रीपेमेंट के पैसिटी और उनके असेट्स तो मैं कैसा देखूं का यह भाई जो भी मिस्टेट्मेंट है वो भाई परसंटेज और टोटल असेट्स के उपर नहीं होने चीएं भाई इनके असेट का फिगर बराबर है ना तो मैं उसके बेसिस पर सारी चीज़ों को मे सब्सक्राइब को सांफ है यह बात बताओ रिलेटेटी के आप करोड के भी है और छे करोड के भी है तो भी आप ऐसी चीज़ों में फोकस करोगे कि नहीं करोगे क्यों सिगनेफिकेंट रिस्क एरिया है सर उसके डिस्क्रोशन मैंडिटरी है वह एक ऐसा आइटम है जिसके उपर इंकम टैक्स डिपार्टमें में पढ़ा हो रहता है एक्जाटली तो कहना इसे यह तो मैंने तो यह लेवल पर काम नहीं करेंगा ते लिए मैं अलग लेवल बताता हो ओल्रैट से एवरीओं प्रीज लीव अनलाइन एट राइट डाउन इट इस पॉसिबल कि अधा ओडिटर में डिटर्माइन अ सप्रेट लेवल ऑफ मेंट्रियालिटी पर स्पेसिफिक टीविडीज पर स्पेसिफिक टीविडीज थाने बुरीवली दूम्बीवली ट्रांशक्टिंस बैलेंस इस्ट्रोश पता है ने ओक इस पॉसिबल देर में डिटर मैं अ सपरेट लेवल अ मजाईटी पर स्पेसिक टीविडीज एग्जांपल रिलेटेड पार्टी ट्रांशक्टिंस ग्रेटर देन इक्वल टू रूपीस टू क्रोर्स और सो नीट टू बी कंसिडर्ड मैंने तो अभी से मट्याइटिय कंसेट स्टार्ट किया है लेकिन इस वक्त जितना आपने प्रैक्टिकली पड़ा उतना थीरी से देखना ज़रूरी है रिशीका आपका जो पर्फॉर्मस मेट्याइटि वहां तक तो मैं अभी तक पहुचा भी नहीं अल्राइट एवर्यों ओवर यह लुक एडिस देखो यह समझ मारा के क्या बोल रहे हो लोग रिक्वार्मेंट सपाट वन अफिक क्या होता है थीरी से टच चुड जाएगा फाइप पॉइंट वन ओके इडिस पॉसिबल देटर्माइन सप्रेट लेल आप मैट्यारीटी फॉस्पेसिफिक टीवीड थी पाइप पॉइंट वाइंट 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 वन एस्टावलिशिंग ओवर ओडिस्ट्रेटिजी ऐसे होता है जो ज्यादा बोले हो तो उनकी लोग ज्यादा मस्त ट्रेटर चोर्शल्ड दिटर्माइन मट्रिडिव ओर फाइनिशन स्टेटमेंट अज अ रहले वी तो फैला लाइं निकल गया लुके दिस बैन ऐस्टाविलेशिंग ओडराइट स्ट्रेजी औरिटर्में यही की आपने मट्यालिटी पॉर फाइनिंशन स्टेटमेंट अस so greater than equal to one percentage of the turnover next if in the specific circumstances of the entity there is one or more particular class of TBDs like related party transactions for which misstatements of lesser amounts then your general level may could be reasonably expected to influence the economic decisions of the users the auditors also determine the maturity level or levels to be applied to those particular class of TBDs all right wait we have related party transaction set up all right but a minute related question please come to the question practical to me समझाना है साथ-साथ में theory भी दिवाम में बिटाना है क्यों related party के लिए अलग level set किया भई मैंने important था सर की disclosure था उसके वो laws से government item है बराबर question number two look at this question number two when establishing overall audit strategy auditor shall determine maturity for financial statement as a whole however if in specific circumstances of the entity there is one or more particular class of TBD for which misstatements of lesser amounts than the maturity could be reasonably expected to influence the economic decision of the users the auditor shall determine a maturity level or levels to be applied to those particular class of TBD means setting a separate maturity level for some specific activities mention the factors qqr related party transaction के लिए अलग level set first factor because regulatory governed item है law regulation और AFRF affects users expectation regarding measurement or disclosure of certain items for example related party transactions या managerial remuneration all right then next क्या है की related party एक important disclosure है in relation to the industry in which entity operates और खास करके अगर attention is focused on a particular aspect of the entity's business that is separately disclosed in the financial statements for example a newly acquired business all right so everyone law regulation फ्रेवर कर और दू करे पी पार्टी के लिए निलीच अफ्टी के इंगर टें गुलेर आस्पे पर रच्पिकुलर आस्पे इंगर व्यालीट ने चीन स्था होँए अग्या तो बिके के अच्छा क्या कलभ है कोई भी नया चीज हो रहा है अगर आज अगर आपको पता चला रिलाइंस इंडर्सिस लिमिटेट ने इन्हों कोई स्टार्टप वगरे में इन्वेस्ट करके उसको उटा लिया न्यूज विसमें आ गया भले इतना बड़ा पॉइंट नहीं हो रिलाइंस के एंगल से पर यह साल आपका वहां पर फोकस होगा यह साल के जब फाइनेश आपके पास आएंगे तो आप देखना चाहोगे कि यार उसने जो इसमें इन्वेस्मेंट्स किया था उसका क्या रिटन्स आ रहा है तो उसका डिस्क्रोश होगा न फिर बले वह चोटी चीज़ रहेगी फिर भी आप उसको सप्रेली डिस्क्रोश करने बोलोगे और सप्रेली ऑडिट भी करोगे पर्टिकुलर आस्पेक्ट पर फोकस है आपका कोई वह साल बदलते रहते वह आस्पेक्ट और यह सर यहां हम बोल रहें कि जो दूसरे ट्रा का नीड क्यों फील हुआ बिकास देर कुड भी सम्टीड इस जो आपके जनरल मठ्याटी लेवल से काफी नीचे है बद चल यू थिंग धाट इस इमपोर्ट इस पूर्ट थे अधर वे रांद और समया और वे वे वान उन पर संटेश्ट वहां यूंट वहां तो सेट एट लेवल for some items okay then basically that means you are going to focus on all the items which are greater than equal to one percentage when will you feel a need of setting a separate level when something is much lower still it could be important for you all right okay so we are done with this question number two kya aap separate maternity level set q karte ho all right question number one यह जो मैंने one percentage of turnover किया general level जो सेट किया पर मैं general word यूजने करूंगा अभी जो मैं level पूरे financial statement में apply करता हूं से मैं कहता हूं maturity level for overall financial statements और जो specific चीज़ों के लिए अपला करता हूं उसको बोलता हूं maturity level for specific class of tbds तो मैं अगर बोलू maturity level for overall fs यानि जो पूरे fs के लिए मैंने general rule बनाया हुआ है वो कैसे बनाया look at this question number one you have been appointed as an auditor of alpha limited manufacturing company dealing in multiple products and segments while establishing overall strategy you know that there is a need to set maturity level for financial statement as a whole in determining this level you also understand that the first step is selection of an appropriate benchmark जो मैंने start किया नवो please mention the factors that may affect the identification of an appropriate benchmark one of their favorite for mcqs all right बाइने turnover पे क्यों लिया उसको look at this factors that may affect the identification of an appropriate benchmark turnover पे focus क्यों किया look at this b point सबसे बड़ा factor है सबसे बड़ा factor b point attention of the users whether there are items on which there will be attention of the users users का focus maximum कौन सी चीज़ों पे रहता है उसको ही मैं benchmark बनाऊंगा all right okay whether there are items on which attention of the users of particular entities financial statement tends to be focused जैसे अगर commercial entity तो turnover profits वगरे पे होगा all right other way round अगर non commercial entity तो expenses वगरे पे होगा for purpose for purpose of evaluating financial performance users may tend to focus on profit revenue or net assets all right then so दूसरा सबसे बड़ा factor है वह है यह nature of the entity वही commercial है कि non commercial उसके सबसे users का focus चेंज होता है दोनों कितना इंटर रिलेटे कमर्शल है कि नॉन commercial नेचर उसके सबसे users का focus भी shift होता रहता है और एक मेंड़ अब आपको थोड़ी भारी भारी चीज़ें बताता हूं कि लेट उस से डाट मैंने अभी इसमें कोविड वगरे इसे नहीं किया है लेट असे डाट 2021 का टॉन ओवर वास थी हंड्रेट क्रोड और किसकी वज़े से प्रॉब्लेम हुआ कोविड के वज़े से अब टेल में अगर कोविड होता नहीं तो मैं क्या करता पता है है बेस्ट क्या करता पता है खाली प्रिविएस यह पर भरोसा नहीं रखता मैं पिछले तीन-चार साल का एवरेज ले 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 था और देखो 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 एंटिटी कितने साल से 1985 अब तो पिछले तीन-चार साल का एवरेज निकालों तो आपको एक स्टेबल चीज पता चलेगी कि नॉर्मल निंका एक्सपेक्टेट टॉन और वगरे क्या होता है तो ऑन एन आवरेज जो इंपॉर्टेंट होगा मैं उस पर फोकस करते हैं पता है मैंने प्रिविएस यूर पे मैंने यह वाला मैं प्रिविएस यूर के उपर क्यों फोकस किया विकॉस कोविड की वज़े से अंसर्टेंटी इतनी है अगर आप एवरेज निकालो कि तो डिस्टॉब्ट फिगर आएगा पुरा एवरेज में नॉट बी इंडिकेटर ओफ वाट तो एक्सपेक्ट इन नेक्स यह तो यह तो भी क्या हो रहा है देखो इतना बड़ा कंपनी था ट्वेंटी टू ट्वेंटी ट्री खतम भी नहीं हुआ है फिर भी आपको अडिट शुरू करना पड़ा क्यों करना पड़ा विकॉस वाल्यूम अब मैं एवरेज तो ले नहीं सकते हैं आपर विकॉस कोविड की चीज़े भी कंसिडर करनी पड़ती है कि मैं जो बेंचमार्क सिलेक करने वाला हूं मुझे एक ऐसा पिच्चर देना चाहिए जो यह का मैं ऑडिट कर रहा हूं उसका रीजनेवल प्रेडिक्शन मुझे मिले अच्छा आप यह भी कर सकते थे आप यह भी कर सकते थे कोई पूरे साल का एक एस्टिमेटेड बैलेंशीट बनाओं फिर वो उसके उपर आप डिसाइड करो कि क्या इंपोर्टन नहीं और देखो मेरे पास पूरे साल का आइडिया तो होना चाहिए कि यह साल में क्या इंपोर्टन होने वाल तो ही मैं अपनी टीम को फोकस ऐसे सकते हैं आपको तो क्या में रोबर्ट की तरह बता रहों उसमें हां में बोल रहे ह। ऐसे कितने सारी तरीक हो सकते हैं बेसिकली आए वरंट सम्पिचर आफ 2223 और इसलिए मैने क्या किया मेरे एक्शापल में प्रिवेस यर को बेस ले लिए पर काफी बार लोग आवरेज डेटा जितना वेलेबल होता है उत्रा देखते हैं बैलेंस का प्रोजेक्शन करते हैं यह सब चीजे करने के लिए कौन से फैक्टर सकंसिडर करते हो लो लोग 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 दिस क्वेश्चन बैंक में यह आंसर कंटीनी और रहे है वेट लुक अधिस यी पॉइंट पड़ अब यह प्लक्टुएशन आइड़ वांट बेंचमंग विच वेरी फ्लक्टुएटिंग अभी पैंडमिक का में एक्जाम्पल दिया काफी बार क्या होता है लेटा से सबकुछ नॉर्मल चल रहे हैं अभी एंटिटी अपना पहला पहला या दूसरा साली एंटिटी का इं लोग क्या करते हैं पूरा साल वेट करते हैं जो एक्चुल एर खतम हो उसके बाद ही औरिट स्टार्ट करेंगे विकॉस मैं लास्ट यर को भी बेस बनाऊ तो लास्ट यर से भी करेंट यर का एकदम यह अलग हो सकता है विकॉस अगर एक्चुल रिजल्ट अलग आया तो तो फिर मेरे टीम का पूरा एफट वेस्ट हो जाएगा अल्राइट अगर बहुत ऐसा इनो फ्लक्चुएटिंग होता है तो हम लोग वेट करते हैं for the year to get over and then we will start our audit मैं आपको क्या पढ़ा रहो पते हैं लाइफ साइकल वाला पॉइंट लाइफ साइकल वाला पॉइंट अब यह जो मैंने बताया वह आपको लाइफ साइकल और वोलेटालिटी दोनों का एक एक एक्जामपल लिखा देता हो प्लीज पुट एन ऐस्टिक मार्क बिसाइड बोट अभी तक ज्यादा कन्फ्यूज नहीं होने का बीचारा नहीं बन है कि अपको प्रैटिकल चैनल के सप्विया इता हाँ और टीर है ता अब कर अघृट से होना मैं लो प्रैक्टिकल खेरिया तो भी मूह बनाते हो प्रैक्टिकल यह उभ्यां सकतां हमको जो आए वह सही होना चीएं इस कि मैs मेचॉरिटी स्टेज अधर अपने मेचॉरिटी स्टेज पर है तो आप चार साल तीन साल का एवरेज प्रॉपर इंडिकेटर देगा आपको कि नेक्स चेर क्या एक्सपेक्टेड हो सकता है देन कि एवरेज ओफ लाज्ट थ्री तू फॉर यहर्स एक बिए एक बाहर मेच्टेड प्रोग्चे को कि चेर करिए चेर कर दो आपको कि नेक्स वेरेख-वडर से विडिके चärtने मेच्टेश्यूर्स चीजर के अरेख उन्हिं और टो आथन एक त LGBT तो akad HTC कि हाविवर मैं तो इंग चेंज करके लिख रहा हूं हाविवर कि इस इस इन इस ग्रोथ स्टेज देन करेंट यूर कैन बी मटिरियल डिफरेंट कि फ्रॉं प्रीवेस यह को सब्सक्राइब करेंट इस इस आप से वोलटालिटी हो जाता है और इसे पैंडेमिक वगरे में ओके इस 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 आपको वोलेटालिटी के बारें पता चलेगा एक साथ कंसिडर करने होते हैं और अब बहुत मस्त पॉइंट आ रहे हैं एंटिटेस ओनर्शिफ स्ट्रक्चर एंड वे इस इस मैं बोला ना अगर एंटिटी हंड्रेट परसंट डेट फाइनेंस्ट है तो फिर यार यूविल सेट बेंचमांक बेस्ट अपन परसंटेज ऑफ तोटल एसेट लेकिन अगर एंटिटी ज्यादा इक्विटी फाइनेंस्ट है तो क्या होगा तो शेरोल्डर्स का ध्यान का पर होगा प्रोफिट टॉन डेट राधर दैन एक्विटी तो यूजर्स में पूट मोर एंफ़सिस ऑन असेट्स और एंटिटेश और इंटेश और इंग्स और रेंट वेरी गुड वेरी गुड देखो तो लोन्स एडवांस इंडिपॉसिट सब कुछ लोग कैसे देखते हैं परसंटेज ऑफ लोन्स और इडवांस इसके सबसे अधर कॉंसा कॉंसा असेट लिएबिलिटी इंकम एक्समेंस है और उसमें से कॉंसा सबसे ज्यादा डिक्टेटिंग अल्यमेंट है तो आपको इसमें कोई कोड़ बनाने की ज़रूत नहीं है इस वेरी वेरी लॉजिकल आंसर वाट इस अधर किस तरीके से हो फाइनेंस है और इपॉइंट वोलिटालिटी सो फिर्स्ट एलिमेंट्स सेकेंड यूसर्स सी नेचर ऑफ दे एंटिटी दी फाइनेंस और यी वोलिटालिटी अल्याइट इस आर्दा फैक्टर्स एट विल्प यू तो डिसाड़ बेंच्मार्क इस आदा मस बनाया ओथर ने वहाँ पर अच्छा डाइग्रम बनाया है इंट्रस यह का मॉडियूल है तो वो बोल रहे हैं कि बहुत आप बेंच्मार्क कैसे सिलेक्ट करोगे देखो यहां पर लिखा है परस्पेक्टिव एन एक्स्पेक्टेशन ऑफ दे यूसर्स कौनसी चीज़ो सब्सक्राइब कर देखो उसके ओपर देखो यूजशर्स का ओकस कहा पर होता है अब देखना अगर entity maturity stage पे है maturity stage पे है तो उसके profits और उसके ओपर से आप उसका अंदाजा लगा सकते हो benchmark set कर सकते हो अगर entity startup stage पे है तो ज़्यादा equity assets यह भी activity based लिया लेकिन ज़्यादा equity assets वगरे पर focus होता है फिर look at this अगर entity profitable है तो यह benchmark ले लो आप अगर entity loss making या break even पे है तो उसका percentage of profits के ओपर तो आप महीं पता चलेगा फिर भी अगर entity break even या loss making फिर भी investors क्यों पड़े हो entity में उसका all right so that is that is they have given a good diagram कि हम लोग benchmark कैसे decide करते है all right nothing else मैं तो खाली यहाँ पर ऐसे दिखाया आपको interest एके book में सो आपको कभी practical भी अगर देखना होतो तो question number one the very very good question for your mcqs done क्या होगे हस्ती एकदम क्यों ऐसा इतना interesting में डिला नहीं चलता है बोलो क्या doubt है नहीं समझा पचास बर explain करता हो clear है ना तो ऐसा यह से लूज नहीं हो जाने का look at this फाइनल से clear करना इदर सो everyone look at the notes notes में अब यह जो हमने लिखा auditor needs to determine maturity level for the overall financial statements question number one and separate level determine करना होता है that is question number two all right अब अपना story आगे बढ़ रहा है आपको पूरा flow practically ऐसे समझना पड़ेगा अब अपना story आगे बढ़ रहा है let us say कि मैंने क्या मेरा overall financial statement level का क्या है greater than equal to one percentage of the previous year turnover all right let us say कि अगर मैं यही level पर आगे बढ़ता जाता हूँ अगर मैं यही वे अगर में अगर मॉवर देंट कि इसा ही फायनेशल पिन फाईनेशल स्टेपमेंट आप मत लिखो चलेगा अजयो आपने लिकना है अपने आपको पिनेशल इंद सिंद फाईनेशल एक डगाशल आइटम ए B C D E F G H let us say this is 12 crores this is 8 crores this is 6 crores this is 4 crores this is 15 crores this is 20 crores this is 25 crores and let us say this is 11 crores all right now my level is materiality level what is my materiality level well go one percentage of the previous year turnover so after applying my materiality level for overall FS you can see items selects ho jayegi my red my highlight color item selects ho jayegi a E F G that's it see if it's any item selects all right so after applying maturity level for overall all FS we will verify a E F G let us say a E F G verify करने के बाद you have identified misstatements we have identified misstatements worth Rs 8 crores यानि यह items verify करने का पता चला कि सपोस्पोज यहां पे दो करोड के misstatement थे यहां पे 4 करोड के misstatement थे यहां पर एक करोड का मिसState में था यहां पर करोड का मिस्तान था तो इतनी items verify करने के बाद आपको misstatements मिले वर्ट रुपीस एट करोर्स अल्राइट ओके तो आपने मिस कौन सी कर दी डी सी डी एच यह आपने मिस कर दी अब लेट से मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ बता रहो जो आपको पता नहीं है अब आपको कुछ ऐसी चीज़ बता रहो जो आपको पता नहीं है अगर आप बी सी डी एच वेरिफाई करते अगर आप बी सी डी एच वेरिफाई करते देन यू वड़ एफ ऑप्टेंड मिस्टेटमेंट वर्ट रुपीज फोर करोज लेट असे इसमें पॉइंट फाइल ए का मिस्टेटमेंट है इसमें वन करोड का मिस्टेटमेंट है इसमें टू करोड का मिस्टेटमेंट है यह आप मिस आउट कर चुके हो यह आप मिस आउट कर चुके हो इफ को ऑडिटर वुड़ एव वेरिफाइड वी सी डी एच वी सी डी एच वी सी डी एच देन ही वुड मिंस्टेटमेंट्स वर्थ रुपीस फौर क्रोर यह अभी चार क्रोर्ड से जोगया तो मैं चार्टर कहो क्या बोलूं उन्हिते क्थी देट्पीस यह तो मिस हो गया कि अंडिटेक्टेड मिस्टेटमेंट्स पर समझ लोगर मैंने यह वरिफाई किया होता तो ओविएसली मुझे और भी मिस्टेटमेंट्स मिल जाते अब यह एट करोड प्लस फोर करोड कितना है टोटल 12 करोड कना से इस एट माई मट्याइटी लेवल येस और नो स दिस रिस्क आए वांट तो रेडियोस दिस रिस्क मेरेको तो यह रिस्क रेडियूस करना है विकास ब्लड़ी इस ग्रेटर दर इंपल तो मैं मट्याइटी लेवल इन ओडर तो एंशॉर की ऐसी गड़बन ना हो ताट इस वाट विल दू two auditor will ask his audit team in to consider all such items which are let us say at 30 percent of the maturity level वाट इस और मट्याटी लेवल वाट इसमेट लेवल 12 करोस का 30 परसेंट कितना हुआ 3.6 करोस अब मैंने मेरी टीम को बोल दिया कि भाई मेरा जो भी मट्याटी लेवल उसके 30 परसेंट पर आप काम करो आपके पास थोड़ी और नीचे की अमांट वाली आइटम भी वेरिफाय करवाँगा ताकि मैं सेफ हो गया जैसे कि अगर आपको मेरे अगर मुझे अगर मैं चाहता हो कि आपको 50 55 60 वगरे मिले तो फाड़ूंगा आपकी इतनी की 80 माक्स तक का आपका टार्गेट होना चाहिए तो एट लिस 50 55 60 तो अच्छी वह ही जाएगा तो यह समझा है यह बारा करोड इसके ऊपर तुम्हें कंसिडर करने वाला था लेकिन इसके ऊपर कौन सी कौन सी आइटम्स थी एइएफ जी एएफ जी तो एनिवेज वेरिफाई होने वाला था अल्रैट मूट करो भई कौन यह हैं मूट करो अल्रैट अई एएफ जी तो एनिवे लीफाई होने वाला था लेकिन बिकॉस मैंने 30 परसंट ऑफ 12 करोड पे काम करवा रहा ओं तीम को यानि 3.6 करोर और मोर केना इसे इसकी वज़े से अब क्या हुआ यह जो भी आइटम्स थे कौन सा कौन सा आइटम्स बी-सी-डी-एच यह भी सब आ गया यह सो मी-सी-डी-एच यह भी आ गया अब मेरी टीम मैं अपना इसो नशारे करते लिएूध मैने इन मेरे को यहां इनको यहां सबस्क्राइब कर लिए वह जिए तो टू दिशिका से मेरे बात हो रही थी तो उन्होंने क्या बोला हमारे एक परफोरमस में को कभी मेरी टीम को क्या बता हो मेरी टीम को तो मुझे ग्रेटर एक्वल टू 3.6 करोपे सब्सक्राइब करवाना है तो मैं मेरी टीम को डायरेक्ट लिगा कम्यूनिकेट करूंगा यह लेवल नॉर्मली टीम को कम्यूनिकेट होता है इसलिए आर्टिकल्स को कभी भी आप मत्याइटी का पूछाना तो वह बोलता है तरेक्ट विकास वी वांट आवर टीम अब यही चीज़ को मैं थियरी में कैसे बताओ आपको लुक अडिटर का रिस्क क्या था जो कम करने के लिए अगर उसने सिर्फ अपने मट्याइटी लेवल पर काम किया तो कुछ मिस्स्स्टेटमेंट् सोम सिर्फेंट् से मिस आउट हो जाएंगे अगर वह दोनों को अड़ लूण को और उडिटर का फेलियर का चांस कम हो जाए तो बात बन जाए पर ऐसा लैंग्वेज का कुछ भी मिलेगा नहीं अपने को जो वो लोग बता रहें उसको ही समझना है अब देखो फील करो जो मैंने एक्जांबल दिया हो अगर सिर्फ ऐसे इंडिविजुल मटियाल मिस्टेटमेंट अगर सिर्फ ऐसे इंडिविजुल मटियाल मिस्टेटमेंट पर ध्यान दोगे तो इट ओवर्लूक्स दफाक्ट इंडिविजुली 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 मिस्टेटमेंट में कॉस्ट फाइने स्ट अब देखो यह डेफिनेशन समझना चाहिए इसलिए यह इतना मैनत किया गुमा गुमा के बताया मैंने 5.3.3 कि फॉर पर्फॉर्मेंस मेटियर्टी मीन्स कि अब अमाउंट और अमाउंट्स सेट बाइदी ऑडिटर एड़ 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 लेज देन मट्यारिटी फॉर फाइनाइश स्टेटमेंट आज ओल राइट जैसे मैंने आपको नोट्स में सेट करवाए 30 परसेंट ओफ माई मट्यारिटी लेविल अमांट और अमांट अ कि ए 3.6 करो जो तुने सेट किया एड़ फिर्स्ट माइं की देफिनेशन तोड़ तोड़ के लिका है मैं एक बच्चा भी एक्सपार हो जाते हैं तो 3.6 करो जो मैंने सेट किया वो कहां पर था बिलोवाइ मुट्यालिटी लेवल अब नेक्स लेंडिक एट लेस देन मुट्यालिटी फॉर फाइनेश स्टेप्मेंट अग्रेंटिफाइड लेवल क्यों किया मैं नहीं है नपरोप्रेटली लो लेवल देप्रोबैविलिटी डाट एग्रीगेट आफ अनकरेक्टेड एंड अन्डिटेक्टेड मिस्टेट्मेंट एक्सी मट्यूलिटि फर फाइनेश इस थित्यूल हलो यह नहीं होना चाहिए इसको कम करना है यह पॉसिबिलिटी को इसलिए कंसे क्यों आया वाइए और यह सुनो आपको याद है मैंने रिलेटेट पार्टी ट्रांसेक्शन के लिए अलग लेवल सेट किया था अल्रैट वाइए टू करोर हो तो मैंने ऐसी रेंडवली आपको बता दिया था मैं अगर आपको ओल तो रिलेटेट पार्टी के लिए लेवल सेट किया है पॉइंट फाइव पर्सेंटेज ऑपड टर्न ओवर के रिलेटेट के लेजर से रहेंगे तो उससे कंसिदर करना है तो बहुंट फाइब सेट करना वहां कि मुझे वह डर होगा कि उससे भी चोड़े-चोडे अर्श्री कारोड़ को शेकरोड त करोड के जो भी सब रिलेटेट पार्टी के लेजर कंसिडर करो तो आप चाहो तो अलग से जो आपने लेवल सेट किये तरह उसमें भी क्या सेट करवा सकते हो पर्फॉर्माइस मैठी यह कोई अनिल कपुर वाला स्टेप नहीं कर रहा हूं मैं इसके नीचे अरहा है पर्फॉर्माइस मैठी विकास जो नीचे लेवल सेट करते हो वही तो एक्चुली टीम को कम्मुनिकेट किया जाता है पर पर्फॉर्मिंग दैर ओडिट अल्राइट वेट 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 अब बोलो खुदी बोल रहे है कि देख भाई परफॉर्माइट को ऐसा क लेवल हम लोग क्या करते हैं पर्फॉर्माइस मट्यालिटी यह नॉर्मली ऐसे इंडेस्टी चलता है कुछ-कुछ जगा पे तो जैसे ऐसे कुछ भी सेट कर देते हैं कि देखो इतने अमांट के उपर का अपने को कंसिडर करना है अपने प्रोप्राइटर में एक दम फ्र पर्फॉर्मिंग रिस्क असेस्मेंड प्रोसीजर्स आपको पता चलेगा कहां पर कितना हो सकते हैं कि देन पास्ट एक्स्पिरेंस क्या था यह अगर मेरा पास्ट एक्सपिरेंस अग्दम फ्रॉडिलेंट अधर बखवा से लोग तो मैं तो 20 परसंट ऑफ मट्रेटी स्टेटमेंट्स का एंड मेरा ओवराल अंडर्स्टेंडिंग अफड़ एंटिटी यह अगर आप वो चाहे तो लोग चार मका कुशन पूछ सकते हैं फैक्टर्स टू बी कंसिडर्ड पॉर डिटर्माइनिंग पर्फॉर्मेंस मेट्यालिटी अब जैसे आपका भी वह जाओगे तो यू आर रुनिंगा रिस्क डाट इसवाइब आलवेज पर आलवेज वर्क एट पर्फॉर्मेंस मट्याइटी तो पास्ट एग्जामेनेशन प्लस जो मैंने इंपॉर्टेंट मार्क करें वह और बाकी जो रीडवांस लिखा है वो सब क्या है तॉलरेंस मैं अभी आपका टॉलरेंस लेवल के नीचे क्या होता है तॉलरेंस लेवल आई ओके विद एट वेट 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 अब और थोड़ा लाइफ को मजा कराते हैं लेट उस से आपने प्रीविए से पूरा आपका यहां पर चल रहा है लेट से करेंट एर में फोर्थ कोविड वेव आ गया मारो इसको मारो ओल्राइट लग गया है यह टाइम एंटिटी यह वेव को सैन नहीं कर पाया बहुत एकदम डिजास्ट्रियस वेव आया एं लेट किसी का कुछ परस्तल लॉस हुआ रहेगा तो पर यह लोग एक्जाम में ऐसे सब क्वेशन पूछ रहे हैं कभी वहां पे तो इंस्ट्रिटों को ऐसा क्वेशन थोड़ी पूछना चाहिए ऐसा तो नहीं कभी डेशुड नॉट आस्क अबाउट कोविड फॉर्थ पैंडे और आप तो पूरा किस पे लेके चल रहे थे 1200 करोर समझो 1200 का यह साल 1100 थर्टीन थीज़ीं थीक है तो आधा हो गया वे कि फिप्टी परसेंट हो गया है अब आपके सारे कैलकुलेशन लगाओ वन परसेंटेज ऑफ दे टॉन ओवर क्या होता है इस करोज और आपकी टीम किस पर वरिफाइब कर रही थी थर्टी परसेंटेज ऑफ यॉर मट्याइटी लेवल तो थर्टी परसेंटेज ऑफ सिस मेरी टीम को बोलना पढ़ेगा इदर आओ चुटी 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 बी यह वह भी सब लेजर करो आपको आपको री क्या करने पड़ेगा रीकलोएट बहुत बढ़े प्रैक्तिकल प्रॉब्लेमस होते बहुत इसमें तो यह उगया इसलिए आपको पीड़े सेंप सब्सक्राइब ना इसमें कि सर बराबर बोल रहो कि नहीं बोल रहो कि में हमारे इदर कुछ अलग होता है नहीं यहीं होता है और हमारे में टी-एम के नीचे भी एक ट्रेक्सेशन प्रोफेसर के टेक्सेशन का लेक्शर चर्ट अब काफी बार मेरे पास बच्चे ने प्रैक्टिकल के स्टेडी शेर किया था कि audit end होते होते हैं ऐसा decision लेने में है कि जो उनका other income है वो main income है और जो revenue from operations है वो कुछ नहीं है और तो shift किया पूरा फर्स्ट टाइम other income को revenue from operation में दिखा दिया और जो revenue from operation था वो actually कहाँ पे shift हो गया other income तो उन्होंने पूरा मट्राइटी का calculation revenue from operation के basis पर किया अब पूरा पावबाजी हो गया और रिविशन आप पड़ेगा और वह पूरा चेंड रियक्शन है कैसे एक बम फट्टे तो सारे पट्टे न हैसे आपका सब कुछ एक्सेल शीट में connected होगा तो जैसे यह चीज़े चेंज होगी वैसे सब कुछ चेंज होगा और लास्ट में जैसे इसने बोला सैंपल सारे क्या पड़ रहे हैं नाओ दिस्विल लीड तो रिवीजन ओफ मेट्रियालिटी ओ एवरीवन लुक इंटू दबूक रिवीजन एज ऑड़ेट प्रोग्रेस यह उनका फिवरेट के स्टडी टाइप कुश्चन है पांच मार के लिए कि दौरिटर शाल रिवाइज मट्यालिटी फॉर फाइनेश स्टेट्मेंट इस अगर आपके सामने ऐसी को इनफोर्मेशन आई जो आपको लगता होता ना तो मैंने कुछ अलगी लेवल क्यक्कुलेट करना था यह थोड़ा यह थेयरी लिखना इफ ओड़िटर कंस अक्रॉस सम्धिंग तो री क्यक्कुलेट उदर आप अपना पूरा इमोशन बाहर मत लगाओ इफ ओड़िटर बिकम्स अवेर अप सच इन्फोर्मेशन इन्फोर्मेशन अर्लियर यह थोड़ा लिखो इसा थोड़ा लिखो फॉर एग्जांपल चेंज इन सर्कॉंस्टैंसिस देट अकर दूरिंग अर्ड़िट अल्राइट लेट लेट इस से कुछ बाइनो बिजनेस अक्विजिशिशन बहुत सारे होगे जब एंटिटी एक् पहले कुछ अलग इंटेंशन से मना था फिर अभी कुछ अलग जा रहे है तो काफी बार बिजनेस मॉडल चेंज हो जाता है पर आप ऐसे कैसे दिखते रहे जातों मैनेजमेंट को अल्राइट देन न्यू इन्फोर्मेशन कोई नया इन्फोर्मेशन मिला आपको न्यू इ इन दो आ एफ और खी रेङूरेटरी रिक वारमेंट्स सर यह क्या एक्जांपल लिखार हो कुछ भी क्या लिखार रहो और अफकोस पहले वनकपका थी जाल फ्लावर में था फिर वहाँ से प्लीट गोलेशन जाट फिर लिड़ू और गार से क्या दिखाना है येस येस वन पर्सेंटेज ओफ और रेवेन्यू आप क्यल्कुलेट करते हो दस लाक रुपए विचेवर इस हायर येस उसको अलग लाइन एटम दिखाते हो बाकी को अधर्स में दिखा सकते हो लुक अधिस और चेंज इन ओडिटर्स अंडरस्टैंडिंग अफ द एंटिट अगर यह एक मिड़ा अभी मेरे बात बता हो यह नेक्स्ट पॉइंट समझने के लिए यह को बात बता हो कि एजन आर्टिकल आप कब खुश होगे जब यह लाइन उपर जाएगी तो कि यह लाइन नीचे जाएगी तो अगर समझो बहुत बड़ा बिजनेस हो गया एक्सपांशन फेसे बहुत बड़ा बिजनेस हो गया लेकिन अगर नीचे आए यह अगर थोड़ा सा चेंज होता है लेकिन कैसा होता है अगर मार्जिनली डिफरेंट आउटकम आया होता है तो फिर हम लोग परफॉंस मेटिको चेंज करते हैं नहीं और नेसेसरीली पूरा सैंपल्स करना पड़ता है मैंने बारा सो करोड़ के टॉनवर पर सब कुछ किया था अब समझो एक्च्वल टॉनव पर पर अग्यारी करम ट्रिक्वागर नाब से टुमी तो था टॉनवें टैंट आब से लिए लेल टी लैवड टी लेल इन टिर आफ टॉनवर टी लेवर टाराव फिर लेटी लेल लेजोर स्वेर्वर टॉनवर टीर लेल टीर नवρο कि दन ठीक है अब यह देखो भाई डॉक्यूमेंटेशन का पॉइंट यह से में कौन सी चीज़ों को डॉक्यूमेंट करना है ओवरॉल मट्याइटी फिर पर अपने स्पेसिफिक लेवल को सेट किया रहेगा तो परफॉर्मस मट्यालिटी एंड रिविशन जो जो पढ़ा हो अपने आप वो डॉक्यूमेंट हो जाता है करेक्व आप परफॉर्मस मेंट्याइटी डॉक्यूमेंट करते हो तो लोके डिस मेंट्यालिटी फॉर एस फाइनेश पार्टी के लिए अलग लेवल सेट किया फिर परफॉर्वांस में पूच्छेंज इस हुए तो आल्रैट म question number three you are a modern order alpha limited a manufacturing company dealing in multiple production segments initially you had set a maturity level based upon prior period of financial statements and the financial results available till the date of establishing strategy however due to significant contractual arrangements of the company undertaken during the year you expect a major revision in the financial results of the ongoing period mention the important considerations with respect to revision of materiality एक में वापस नहीं पढ़ना लो पूरा जो content है वहापे पूरा चाप दिया है पूरा वो content चाप दिए लोवर रहेगा तो क्या करना है तो यह 5.4.1 5.4.2 वही चापा है कोई अलग content नहीं पढ़ने जैसे सो question number three content book में इदर लिखा है मैंने question number three कुछ बेवड़े question bank में question number three लिख दे यह त्रिशी का विवी टॉक अब टॉलेंस लेवल and how it is related to sample size इसलिए मेरा sequence में ऐसे आएगा 324 55 30 ऐसे ओल्राइड दन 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 तो जैसे कि आप देख रहे हो कि आपके सारे discussions यहां पर हो चुक है लेकिन मैंने कुछ बोला था point बाद में पढ़ाऊंगा come to page number 67 पूरा flow में समझाना कैसे था page number 67 look at that third point कोच रिया यह लोग बोलेंगे प्लीज एक्स्प्लेंड रिलेशन्शिप बिट्मीन मट्रियल एं और ट्रिस्क देखो अगर कोई financial item बहुत ज्यादा material है तो टेल में वहां पर आप ज्यादा काम करोगे कम काम करो if I were perform more work then obviously मेरा audit risk कम हो जाएगा so if the financial item is highly material all right then obviously I am going to ensure that I work more and my audit risk will be lowered so actually mortality and audit risk all right conceptual terms ने तो inverse relationship पर अगर आप calculation में बोलो आपको ना direct inverse यह सब आपको लिखना है नहीं आपको पता इसके आंसर में क्या है कुछ नहीं पहले मत्यालिटी एक्सप्लेंग कर दो और एक्सप्लेंग कर दो बोलो यह दोनों पूरे audit में इसके बार में लिखा उन्होंने पिर वो लोग बोल रहें मट्रियालिटी कैसे एक्सप्लेंग करना हो तो पूरे ऐसे में फिर लोग देखो क्या बोल रहें वन इन फॉर्म यूर्ट लेवल वगडरे डिसाइड करते हो यह सब आपको क्या क्या करने मदद करता है रिस्क असेस्मेंट रोसीजर इन फाइंट रिस्क असेस्मेंट के साथ साथी मट्यूट लेवल डिसाइड़ हो थैं and then further audit procedures or last minute helps us to form our opinion look at this in planning the audit auditor makes judgments about size of misstatements that will be considered material these judgments provide a basis for risk assessment procedures further audit procedure condition determining the nature timing extent of risk assessment identifying assessing RMM to do point on risk assessment procedure and then further audit procedures कुछ important नहीं इसलिए बीच में पड़ानी ओफ्लोव तूड़ जाता अब कि यह ना यह content आपको से 450 के बाद जर एक बर रीड कराता हूं आल राइंड विद रिस्पेक्ट वेसे 321 ताइम में पर फाइनाश्य सेटमेंट और जो बेंचमार्क सेलेक्शन वगर वो सब रहें सेकेंड में लेवल फॉर स्पेसिफिक क्लास अफ टीबडिस जैसे रिलेटेड पार्टी के लिए अलग से से अब यह मैं नोट्स अप्लोड कर दूंगा मेरे पास अभी टाइम नहीं है तो आप खाली नोट्स में ना एक आधा पेज एक पेज जितना छोड़ दो कि एंड जिस्ट राइड दाउन देर को कॉपी फ्रॉम पीडिएफ एक लाइन छोड़के लिखो पर्फॉर्मेंस मेट्रियालिटी फिर डॉट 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 कॉपी फ्रॉम पीडिएफ विकॉस मेरे को ना यहां पर कोई लैंग्वेज नहीं बिठाना है आपके दिमान मेरे को पहले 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 लिखा आपको सेट कर रहा था अब इसके बाद यह सब यह सब थोड़ी एक्जाम में ऐसा सब लिखन वह मैंने पीडिएफ का वहां पर नोट्स में इससे लिखा दिया था कि आपको पता चले कि इसके एक्जाम्पल्स यहां पर है कॉपी ना करो और डाइरेक्ट कर लो देना उसे अगर जगा नहीं चुटना है अल्राइट नाव एवरिवन प्लीज लीव कपल अफ लाइन य पूरा मिला के मचलिटी का दंसेट है एवालुएशन ओफ मिस्स्टेटमेंट्स इडेंटिफाइड दूरिंग दॉर्ड़िट इवालुएशन ओफ मिस्स्टेटमेंट्स इडेंटिफाइड दूरिंग दॉर्ड़िट अल्राइट एवरिवन ऐसे 450 आपको मट्रियालिटी का कंसेप्ट के बारे में बोलेगा बट खाली उसके बारे में नहीं बोलेगा एक बार मिस्स्टेटमेंट मिल जाने के बाद और को क्या क्या करना होता है यह सारी बाते ऐसे 450 में आपको आएगी और ऐसा नहीं मैंने ऐसे बेसिक्स में इसके बारें बताएं एक बार मिस्टेट में मिल गया तो ऑडिटर से क्या एक्सपेटेटर एडिशू कम्यूनिकेट फॉर रेक्टिफिकेशन और बट अब मैं उसको of audit of audit identifies miss statements during the course of audit if auditor identifies miss statements all right लेट से थोड़ा प्रैक्टिकल एक्सांपल लेट लेट से एट फिर आटिकल एटीव में उसने देखा कि सैलरी में 500 रुपय का रिइंबर्समेंट एक्ट्रा चला गए एक ही एंप्लोई में ऐसा मिला सारे एंप्लोई में सा नहीं मिला तो सब्सक्राइब कैना एसे वी विल कम्मुनिकेट इस तो दे मैनेजमेंट पर एक्टिफिकेशन येस एव्यों ओवर यह एस और नौ नौ येस देखो कुछ अभी भी एस बोड़े कितने सिंसर स्टूरेंट है 500 रुपय का रिंबर्समेंट का हम लोग रेक्टिफिकेशन एंट्री पास करवाएंगे लिसें टू में इंस्टिटोट को भी पता है कि कुछ-कुछ मिस्स्टेटमेंट्स बहुत ही चिंदी हो सकते हैं पर चिंदी इस नौट देवर्ड से सम्स्टेटमेंट्स आ क्लियरली इनकंसिक्वेंशनल कोई भी एंगल से देखो तो इसका कहीं से भी कहीं पर भी इंपॉर्टन इंपक्ट नहीं आए तो आपको पता ही यह फर्स्ट और इसके लिए इंस्टिट्ट बोल रहा है कि डिफाइन कर लो आपका CTT लेवल क्लियरली ट्रिवियल ट्रांजक्शन लेवल यानि क्लियरली ट्रिविल मिस्स्टेटमेंट्स वही है क्लियरली ट्रिविल का मतलब क्या छुट्टा एकदम चिंदी जितना इंपॉर्टन्स आप एविया सब्जेक्ट को देते थे और एंवर्मेंट अश्टइट वही है क्लियरली ट्रिवियल लेवल समझेंगा ना कोई भी एंगल से इंपॉर्टन्स नहीं कोई जहापड मारा आपको कुछ भी करें वो नहीं पढ़ना है नहीं पढ़ना है और दाट इस क्लियरली अगर मैं कुछ बोलो यह मेरे सबसे इंपॉर्टन निया लेकिन किसी और के सबसे इंपॉर्टन हो सकता है क्लियरली ट्रिवियल यानी अंडाउटेडली अनक्वेस्टनेबली इनकंसिक्वेंशन इसका कोई भी आंगल से इंपॉर्टन इंपक्त आएगा नहीं तो दूरिं वेदर इटेस विदिन दक्लियरली ट्रिवियल लेवल और नॉट क्लियरली ट्रिवियल का मतलब है इनकंसिक्वेंशनल कोई भी कंसिक्वेंश नहीं आएगा इसका छुट्टा तो कोई दोस्त आपको बोलता है कि देख अगर तुने आव ऐसा किया तो मैं तिससे बात नहीं करूंगा बोल यौर विदिन माइट क्लियरली ट्रिवियल लेवल ब्रो सामने माले को समझेगा नहीं वो बोले करता है सिरियूसली ओल्राइट आल राएं इफ इस विदिन हिस क्लियरली ट्रिविल लेवल येस नो इस विदिन हिस क्लियरली ट्रिवेल लेवल देन इन बैट केस् अक्यूमिलेटी नहीं करना है कम्मुनिकेट तो बाद में चुड़ो उसका कोई डेटा वेटा अक्यूमिलेटी मत करो और वो जो आपका एक्सेल शीट रहेगा जिसमें करते हो कि उसमें रिमांक में लिख दो विदिन सिटिटी सो येस देन डू नॉट अक्यूमिलेट सच अब आपका नेक्स्ट टेप क्या है कम्मुनिकेट करना है फोर रेक्टिफिकेशन लेकिन समुझ लो कि आर लेट से और कंडुक्टिंग गवर्मेंट ओडिट सीए जी ना आपको बोला हुआ है कि सर्टन मिस्टेटमेंट बोले कि इतने इतने अमांट के अगर बड़े-ब आपको प्लीज़ दुनाट कम्मुनिकेट विट अपर जो इसे रेस्टिक्शन सो सकते हैं वह उसको एक बार देखो कि कई कोई लीगल प्रोहिबिशन तो निया कम्मुनिकेशन करने वना मेरा नेक्स्ट अट्स्टेप क्या होगा आइविल कम्मुनिकेट फॉर रिक्रिफि whether there is any legal prohibition from communicating misstatements देखो कि क्या कोई legal prohibition from communicating misstatements yes no अगर कोई legal prohibition है देन फॉलो सच लीगल रिक्वार्मेंट्स पिर उन्होंने जो बोला है वो फॉलो करो अगर लीगल प्रोइबिशन नहीं है जो नॉर्मल ही नहीं होता है तो पहले तो मैनेजमेंट को कम्मुनिकेट करो क्पूनिएट मैनेजमेंट फॉर रेक्टिफिकेशिंच क्पूनिकेट विप मैनेजमेंट फॉर रेक्टिफिकेशिंच और तू रहाईए अब दो बाते हो सक्क्ति किया तो नहीं किया आधर इसे क्लिफाइद 타 end और इक एस नोटकुरेटिफएट भाइटेंस कि अगर उन्होंने एप्रोप्रेट लिए कर दिया तो बात कहते हो एक होगर अगर उन्होंने अप्रोप्रेट़ रिक्टिफाइब नहीं किया तो क्या करोगे एक्षन क्या एक्षन एक्षाइन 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 उनसे रीजन्स तो समझो क्यों रेक्टिफाइए नहीं करते हैं पॉसिबल है शायद आपकी मिसंडर्स्टेंग क्लियर करते देखो यह ना शौट चाट ने चल रहा है ऐसे फोर फिफ्टी को इतना शौट पर खतम हो जाएगा अब एक एक चीज चल रही है वह पहले आपको मैंने आउटलाइन पड़ाया हुआ है अब एक एक स्टेप बतान और रहें वैलिड रीजन से उनके पास शायद की कुछ मिसंडर्स्टेंडिंग थी आपको जो उन्होंने क्लियर कर दी वैलिड रीजन से बात खतम हो गया इन वालिड रीजन से अब दोस्ट चाजविट गवननेंस के पास भी तो जाओ डायरेक रिपोर्ट रिपोर्ट क्या कर रहे हो तुम न्यूज रिपोर्टर की तरह एक कर रहे हो कुछी मिला ब्रेकिंग निउज है आल्रैट जारा इन्वालिड रीजन लिए देन कम्मुणिकेट सच अनकरेक्टेड इस्टेटमेंट्स कुछ बच्चों नभी से सोचले है एक सिर्फेट चाट करेंगे चले जाएंगे उपने के शाच अनकरेक्टेड इस्टेटमेंट्स पूर फिफ्टी इतना खास नहीं आप यह चार्ट और वह जाता है कमिनिकेट सच अंकरेक्टेड मिस्स्टेटमेंट इस इद डू जी ऑख अखरी मौका दे रहा हो टीडविविजी फॉर एक्टिफिकेशन वह यह उसको elaborate कर रहे हैं अब यह कम्मिनिकेट सच अनकरेक्टेड मिस्स्टेटमेंट स्वेच टीसी डब्यू ची आल राइट नाव लेट असे इफ देरेक्टिफाई और यह दो नौट रेक्टिफाई अब मैं वापस इता रीजन ने पूछेगा ओपर मैं रीजन विजन देख लिए तब अब राज बोल तू कि अब जितने भी मिस्टेटमेंट्स अंकरेक्टेड रह गए उसको लोग अक्यूमलेट करेंगे और देखेंगे वेदर वो मटीरियल है कि नहीं तो यहला अब क्यों एक क्या तसश sug नगरेटेव मिस्टेपेंगे यही राज की मैं एलिएoss अंकरेटेड मिस्टेपेंगे but evaluate the materiality materiality पूरे financial statement पर क्या आसर डाल रहा है materiality for financial statement as a whole ओब suppose यह सारे मिस्स्टेटमेंट्स accumulate करके हो गए greater than equal to one percentage of turnover तो मैं qualified opinion की तरफ जाओंगा ज्यादा बड़े मिस्स्टेटमेंट्स हुए तो मैं adverse opinion के तरफ जा सकता हूं तो इसके बाद फिर क्या होता है कि इस अक्यूमिलेशन इस material है तो बात चली गई ऐसे 705 में इंपाक्ट ओन ओपीनियन करोगे modified opinion तक बात चली गई है बड़ अगर accumulation इस इंब मटीरियल है तो फिर आपका clean opinion चला जाएगा उसके पर आपका यहां पर खतम हो जाता है इसके बाद impact ऑन ओपीनियन वगए क्या होगा वो तो 700 सीरीज में चला जाता है अल्राइट अर्यू तुरू इस येस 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 एक मेड़ा अभी यह आपका यहां पर discussion हो गया अभी content book में आपटापट इसे येश्य इस ये अपको चार्ट में बता दिया अधर कुछ निए ये ये यह एकिप्जेक्ट्टिव क्या यह जो भी जिएप्स आपको मिले जो भी मिस्टेटमेंट्स आपको मिले आइडेंटिफाइट्स स्टेटमेंट उसका ऑडिट पर क्या आफ़ाएगा एंद जितने भी अंकरेक्टेड अगरेंश का फाइनिये फॉर्म करते वह तो यह तो यह सब कुछ नहीं चाटना है लोगे दिशू अब लोगना क्लियरली ट्रिवल वगरे का मीनिंग बता रहे हैं दो ऑडिटर में डेजिगनेट एन अमांट बिलोव विच मिस्टेटमेंट्स वुड बी क्लियरली ट्रिवल and would need not be accumulated because auditor expects that the accumulation would not have a material effect on the financial statements clearly trivial is not another expression for not material clearly clearly inconsequential matters that are clearly trivial will be wholly of a different order of magnitude then materiality and will be matters that are clearly inconsequential individually देखो aggregate में देखो size में देखो nature में देखो कोई भी circumstances से उसको evaluate करो सब जगा से हो क्या होगा इन मट बोला है inconsequential सब जगा सो क्या होगा inconsequential है कि अगर आपको इत्तु सा भी डाउट है कि यह inconsequential है कि नहीं तो फिर वो आपकी clearly trivial level के ऊपर है यह तो कोई भी तरीके से material कोई भी consequence आए गए नहीं whether there is any uncertainty about whether one or more items are clearly trivial the matter is considered to be not clearly trivial 3.2 consideration of identified statements as the audit progresses जैसे जैसे आपका audit आगे बढ़ता जाता है लेटस से आपको जो टोटल मिस्टेटमेंट्स मिले आपका मट्याइटी रेवल क्या था हमारे तो कहना इसे मिस्टेटमेंट्स जैसे मिलते जाते है इस पॉसिबल कि आपका नेचर टाइमिंग और एक्टेंट ऑफ प्रोसिजर भी चेंज होता जाए येस काफी पर क्या होता है आपको कुछ एक इस प्रोचिप्त मिस्टेटमेंन आपडे के साथा तर आना शूरूग को एक इस थे प्रोचेंट मिस्टेप्मेंटार नियर्ट तो क्या शरा गूचे वह बिदीघुए नौर फेटर तो अबिस्टेंट और ओडिची सॉच इन इस तो मिस्टेटमेंट प्रोसिए और उ of the procedures yes natural timing and exchange not only nature all right first nature of identified statements and circumstances indicate that when aggregated with the other statements could be material so when you think that there could be more statements or almost materiality the Portuguese of misstatements approaches materiality in this situations you may decide to modify your nature timing and extent of audit procedures इसको इंपोर्टेंट मांक करो और यहां पर एसली को read with essay 300 एसे क्यों लिखा रहा है यह एसे 300 में आप स्ट्रेटेजी प्लान यह सब का discussion होता है तो क्या होगा कि जो भी आपका स्ट्रेटेजी प्लान वगर है उसको मॉडिफाइ करना पड़ सकता है इफ दे मिस्स्टेटमेंट अप्रोच मेट्रियालिटी और इफ दे मिस्स्टेटमेंट इंडिकेटर देर कुड बी मोर मिस्स्टेटमें ऐसे 300 में एक question है कि strategy और प्लान को रिवाइस कब करना पड़ेगा उसके examples दो इस एक्स अगुड एक्जामपल ओके यह 3.2.2 अवर्ट कोई प्रॉब्लेम ही अपना चार्ट यह अरह पटापट अगर हमारी रिक्वेस्ट पे management has examined the class of TBD and corrected misstatements that were detected क्या होता है जैसे कि अगर हम लोग कोई वाउचिंग कर रहे थे पर्चेस इसका उस पर थोड़े बहुत मिस्टेटमेंट्स मिले तो हम लोग क्या बोलते हैं यह पर्चेस का पूरा जो डेटा है एक अपने एंप्लोईग से पुरा चेक करो और आपको जीतरे मैरे मैरे को जीतरे मिस्टेटमेंट्स वह तो रेक्टिवाइब करें और फिर अलो आडिटर शाल कम्टिकेट ऑना टाइमली बैसिस ओल दी शेटमेंट्स अप्यूमलेट किया थे हमने विचार क्लियर ट्रिवल लेवल तो जो भी मैंने अक्यूमलेट किया था वो मैं उनको कम्टिकेट करूंगा फॉर रेक्टिफिकेशन अनलेस प्रोहिबिटेड बाइ लौ और रेगुलेशन देखो ना पूरा चार्ट यहारा है मेरा दो अधिशन रिक्वेस्ट मैंजमेंट तो करेक्ट दोस मिस्स्टेटमेंट इसम और अल अफ दॉप्टेटमेंट्स देखेंगा कि उनके रीजन वैलिड है क्या अभी भी वह म मिसंडेस्टेडिंग वह होगा और यह सब चार्ट चार्ट कि नॉट्स कि इवालुएट इफेक्ट उफ अनकरेक्टेड मिस्स्टेटमेंट तो मैनेजमेंट ने जो भी रेक्टिफाइज नहीं किया वह जो सारे निश्टेटमेंटस है उसको लोग बोल रहें कि आप एवा भी पास होना चाहिए था अगर नहीं हुआ है तो वह भी कंसिदर करो look at this prior to evaluating the effect of uncorrected misstatements auditor शाल एक मिनेट अब आपको समझ मैं कि जब हम audit के end तक पहुछते हैं you should be very clear about your materiality level यह सब कब होगा यह सब मिस्स्टेटमेंस का अडिके end में and end तक पहुछते पहुछते आपके पास actual data आजाता यह साल का जैसे कि मैंने लास्ट एसे में समझाया यू शुट बी वरी clear about your materiality level तो बोल रहें एक मिनिट तू इसके पहले की मिस्स्टेटमेंस material है की नहीं वो सब चालू कर उसके पहले तो decide कर ले what is your what is your materiality level अरे बेवडे हो क्या लास्ट लास्ट एसे में लास्ट पॉंट क्या था revision of materiality हां तो auditor शुट भी वेरी क्लियर कि उसका मट्याइटी लेवल क्या है इस स्टेटमेंस का evaluation शुरू करेगा उसके बाद material को रिवाइस करेगा क्या तो इस भी वेरी क्लियर कि उसका अप्रोप्रियेट एस पर देंटिटी इस एक्चुल फाइनशल रिजल्स को दो रिटर साल डिटर्माइन वेदर अन्करेक्टेड मिस्टेटमेंस आर मटीर इन मेकिंग इस कौन से situation of misstatement हुआ है क्या amount involved है कौन सा nature of misstatement है अब भी related party का disclosure नहीं दिया रहे है तो वो कोई amount थोड़ी गलत गया है notes to accounts ने लिखा है बढ़ फिर भी हो material है कि नहीं तो वह बोल रहे है size nature सब देखो फिर आप देखो past period में कौन से statements थे which have not been rectified all right बड़ यह point सबसे best था that you should be very clear about your maturity level before you start evaluating the misstatements okay communication with tcwg tcwg के साथ जो भी communication करना है I have written it in my notes chart notes खाली वो लोग बार-बार याद दिला रहे हैं कि last year के भी कुछ uncorrected रहेंगे तो वो भी communicate कर दो all right 3.6 return representation let us say last we must pointer let us say last management statement को rectify नहीं कर रहे हैं बड़े-बड़े misstatements not rectifying valuation misstatements disclosure misstatements तो मैं ऐसा तो नहीं तो ही तो आप rectify नहीं करते रहोगे ना अगर आप गदे थोड़ी हो अगर आपको लगता कि वो material है तो आप rectify कर दे तो प्लीज मुझे आप लिखकी दे दीजिए दो चीज़ या तो आपके हिसाब से नहीं है या तो अगर मीस्तेटमेंट यह तो आपके हिसाब से अब क्या वो लिखके देगा मुझे अगर सब्सक्राइब करो तो यह पता है यह यह वैसा वाला सिचुएशन है पर डाइरेक्ट तो नहीं बोल सकते चोर है तो लुक अधिस रिटन रिप्रेसेंटेशन में लिखवाना किया लुक अधिस जितने भी लास्ट में रेक्टिफाइब नहीं कर रहे हैं लोग लिख वालो य तो तेरे हिसाब से वह मिस्टेटमेंट नहीं या तो है और मटीरियल नहीं लुक अधिस रिक्वेस्ट रिटन रिप्रेसेंटेशन फ्रों मैनेजमेंट एंड अप्रोप्रोप्रेट टेड़ीव टेट्स आपने इतने रेक्रिफाइब ने किया एक एक क्या गेस्ट कमेंट मिस्टेटमेंट या इस पर यू इस इंपर इस इंपरिए इन सम्सर्कॉंस्टेंसेंस मैनेजमेंट अन्वेर अप्रोप्रोप्रेट इसी डेवली जी में नॉट बिलीव एट सर्टन अंकुर बोल रहा है लिकिन यह तो मिस्टेटमेंट है ही नहीं आ तो लिखके देना for that reason they may want to add to the return representation words such as we do not agree that so-and-so items are misstatements because of the reason so basically return representation if misstatements are not misstatements as per the management misstatements are not misstatements means they do not believe that the misstatements are misstatements are you understanding miss all right second they believe that misstatements are immaterial no cheese one misstatements are not misstatements second they believe that misstatements are immaterial जो भी है अंकूर मेरे को लिखके देगा कि इनवेंटरी का और वालिवेशन है तो मैं ऑफिशली वह पागल सब्सक्राइन में दिखा सकता है यह देखो इसको एडमिट कर लो है और या तो मिस्टेट्मेंट्स नौट मिस्टेट्मेंस या तो मिस्टेट्मेंस यह वह अंकूर जो भी लिखके देगा मैं आपना अपने सब्सक्राइब करेगा कुछ यहां पर जो क्लाइंट फेवरेट ऑडिटर सब्सक्राइब के सब्सक्राइब तो क्या हम भी उसे इमट्रील मान ले मेरा पूरा आडिट फिर पानी में गया इतरह दिए ओके लिए देखो वह आपको याद दिला रहे कि गदे अलग अलग रिटन रिपेसेंटेशन और क्या-क्या लिखवाने कौन से ऐसे में क्या-क्या है अच्छा बन सकता है एक दम होई सब लोग कॉपी कर लेंगे क्या है इसका 3.7 तुम लोग चालू क्या भी एंसी क्यों में कॉपी बग रहे अरे मर जाएगा बीकॉम एक्जाउ यह जबर्दस डिसकेशन चालो गया अभी किसी को लेट नहीं हो रहा है कुछ ने कुछ ने लिए सखेंट तुने जो भी कम्यूनिकेट किया है वेदर वो रेक्टिफाइब रहा नहीं हुआ उसकी कॉपीज ऑफ कम्मिनिकेशन लास्ट में तेरे इसाब से कौन से के बारे में क्या-क्या डॉक्यमेंटेशन चीह उसको कि टोटल इफेक्ट क्या था उसका एस पर यॉर बटी लेवल वाट इस मटीरियल इमटीरियल एंड जितने भी अनक्रेक्टेट में से उसका की रेशियो पे क्या असरा रहा है एक्जांपल मिस्टेटमेंट काफी पर छो लेकिन फिर पता चला कि साला 10% टर्न ओवर अगर इंक्रीज होता है तो सीए नहीं नहीं तो सीओ का सैलेरी डबल होने वाला आगर 10% इंक्रीमेंट वा टॉन वर पता चला कि इतना च्छोटा सा मिस्टेटमेंट उन्होंने क्यों किया वे घटिंग मैं पॉइंट का का स्के कुछ नहीं है इसके अंदर भाई क्या क्वेश्चन बैंक करा है कि नाइनटी देखो फटा-फट बोल देता हो आपको आपके इसाब से पढ़ना इसमें कुछ नहीं है तू क्वेश्चेंज पर्स्ट क्वेश्चन तो आपको सीपीटी सीय फांडेशन जो भी क्या रहेगा उ क्यों है अरे यार या तो एरॉर ऑफ कमीशन और और ओमिशन यहां तो कुछ प्रिंसीपल बेस्ट इर्र बस उसको नहों नेकी क्लाइम में लिखा है यहां तो कुछ इनकिरिसी हुए कमीशन ओमिशन किया एस्टीमेट्स बगले में प्रिंसिपल बेस्ट एर्र स्किया अच्छा एर्र दो पूछा पूचा किसी में सोर्सिस ऑफ मिस्टेट में सेकेंड उनको एक्जांपल्स चाहिए है सेकेंड नहीं सौरी थर्ड कोश्चिन में फीटकेंड कोरे थर्ड क्या से अ. उनको एक्जाम्पल्स चाहिए कि कौन से मिस्टेटमेंट्स भले अमाउंट छोटा हो फिर भी मट्रियल हो सकते हैं या अमाउंट में कुछ लेना देना नहीं है जैसे कुछ इन्वेंटरी का कॉस्ट एंड्रेड एनर्व बन जिरो वन ए एनर्व पर वैल्यों पर गलत गया एक रुपए का मिस्टेटमेंट पर अकांटिंग पॉलिसी गलत हो गया आपका रीडवन के जाएगा अब अपने इसाब से भी लिख सकते हो एक्जांपल नॉट अप्र प्रॉब्लेंट को चोड़के बाकि सब सोचो इस्क्लोश गलत गया अग्पांटिंग पॉलिसी गलत यूज़ कर लिया रेगुलेटरी नॉन कंप्लाइसे पैनल्टी जैसी छूटी अमाउंट है पर फिर भी रेगुलेटरी नॉन कंप्लाइसे हैं पॉस्चन नमबर टू में बोल रहा है डिफरेंट कैटेगरी ऑफ मिस्टेटमेंट तीन कैटेगरी होती है मिस्टेटमेंट की या तो फैक्चुली कुछ गलत चला ग प्रोजेक्शन करके अल्राइट सो ऐसे 450 आपका सेव श्टडी में भी 20-25 मिने खतम हो जाना थी जिन्दगी में और जाधा टाइम देना मतिस्कों अल्राइट एट सिट देन विल कंटिनू इन नेक्स लेक्टर